चलो तो प्रलय मचा दो तुम, चलो तो प्रलय मचा दो तुम, भूधर को भी सरका दो तुम, इंगित पर वसुधा नाच उठे, पानी में आग लगा दो तुम। इतनी हिम्मत तुम में होनी चाहिए, इतनी हिम्मत बांध के सारे काम करने चाहिए, हमें आलस्य में नहीं पड़ना है। आइए आज सॉल्व करते हैं हम कक्षा 10 का एक अनसॉल्व्ड पेपर सेट फर्स्ट है, 801 एमए यानी 2020 में आया हुआ पहला पेपर आज के सामने, आज मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। आप बड़े जोशो खरोश के साथ, उत्साह के साथ समझिएगा। आपका हो सकता है इससे 2-3 अंक बढ़ जाए, 4 6 10 अंक बढ़ जाए, 20 अंक बढ़ जाए, इसमें हमें भी खुशी होगी और आपको भी खुशी होगी। तो एक बार शेयर कीजिएगा, एक बार लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और दूर दूर तक फैला दो, दोस्तों में फैला दो, क्योंकि आज लाइव क्लास चलने जा रही है और इस लाइव क्लासेस के सिलसिले Gyansindhu Coaching Classes पर कभी नहीं थमते, इसलिए आपको शेयर करना है, जरूर शेयर करना है, ठीक है। पहला प्रश्न आपके सामने बिल्कुल वैसा ही model Paper जैसा आपका एग्जाम में आएगा 2021 के। आइए देखिए, आ चुका है ना, 2020 में आ चुका है। 70 का पूर्णांक होगा, 30 अंक आपको विद्यालय से मिल जाएंगे और 70 में 60 ले आए तो 90% हो गए भाई, क्यों टेंशन ले रहे हो। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र आलोचना साहित्य के जनक माने जाते हैं? बिल्कुल नहीं भैया, बिल्कुल नहीं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल प्रसिद्ध निबंधकार हैं, बिल्कुल राइट आंसर आपका सेकंड हो जाएगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो हैं वो आपके प्रसिद्ध निबंधकार हैं और इनकी मित्रता नामक निबंध भी इनका बहुत मशहूर है जो आपके पाठ्यक्रम में भी सम्मिलित है। और हिंदी साहित्य का इतिहास भी लिखा इन्होंने और विचार वीथी भी लिखा, चिंतामणि निबंध लिखा, तो ये आप समझिएगा। अब आप देखिए यहां पर खा वाला प्रश्न क्या कह रहा है कि आपको किसी एक रचना के रचनाकार का नाम लिखना है, तो आप सबके लिख दीजिए यार, लेकिन लिखना भैया एक ही का है, मैं आपको बता सबके दूंगा। आवारा मसीहा, ये पहला आता है आवारा मसीहा। आवारा मसीहा विष्णु प्रभाकर ने लिखा है और शरत चंद की जीवन पर आधारित है। बहुत बार पूछा गया, बहुत बार, सैकड़ों बार पूछा गया होगा यूपी बोर्ड में। आवारा मसीहा किसकी जीवनी है, तो मतलब किसके जीवन पर आधारित है, तो आप बताइएगा शरत चंद्र के जीवन पर। और लिखा किसने है आवारा मसीहा, जीवनी किसकी है? शरत चंद्र की। और लिखा किसने है, तो आप बताएंगे विष्णु प्रभाकर। और विधा जीवनी। अर्धनारीश्वर, ये निबंध है रामधारी सिंह दिनकर का निबंध है अर्धनारीश्वर। क्या भूलूं क्या याद करूं, हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा है। और पंचवटी मैथिली शरण गुप्त की रचना है। आप तो जानते हैं कि पंचवटी की छाया में है सुंदर पर्ण कुटीर बना, जिसके सम्मुख जिसके सम्मुख स्वच्छ शिला पर धीर वीर निर्भीक मना, जाग रहा यह कौन धनुर्धर जबकि भुवन भर सोता है, भोगी किस्मा युद्ध योगी सा बना दृष्टिगत होता है, है ना। तो ये पंचवटी आपने पढ़ा कक्षा नौ में, वही पंचवटी राम आपका है मैथिली शरण गुप्त जी का। यात्रा के पन्ने यात्रा साहित्य पर आधारित विधा है, ठीक है बेटा। यात्रा के पन्ने विधा यात्रा साहित्य है। सरस्वती पत्रिका द्विवेदी युग में प्रकाशित हुई, 1900 ईस्वी में प्रारंभ हुई। प्रथम संपादक बाबू श्याम सुंदर दास थे और दूसरे संपादक बने थे आपके आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, जो 1903 से लेकर के 1920 तक संपादक रहे। ठलुआ क्लब किसके लेखक हैं? गुलाब राय। बाबू गुलाब राय ने ठलुआ क्लब लिखा। प्रगतिवादी कविता की किन्हीं दो विशेषताओं का उल्लेख करना है, तो पहली विशेषता आप ध्यान दीजिए, प्रगतिवादी कविता की पहली विशेषता है सामाजिक यथार्थवाद। प्रगतिवादी कविता की पहली विशेषता क्या है? सामाजिक यथार्थवाद। तो आप याद कीजिए, सामाजिक यथार्थवाद मतलब सामाजिक यथार्थवाद का मतलब क्या है? सामाजिक का मतलब था समाज में, यथार्थवाद का मतलब जो घटित हो रहा है, वर्तमान स्थितियां। तो समाज की वर्तमान स्थितियां प्रगतिवादी कविता में दिखाई गईं और देखने को मिली। श्वानों को मिलता दूध वस्त्र भूखे बच्चे अकुलाते हैं, मां की छाती से चिपक ठिठुर जाड़े की रात बिताते हैं। ऐसी कविताओं में समाज का रूप उभर कर सामने आता है, समाज का यथार्थ चित्रण वहां पर दिखाई देता है अंग्रेजों के समय में। तो इसलिए प्रगतिवाद की पहली विशेषता सामाजिक यथार्थवाद और दूसरी है क्रांति की भावना। क्रांति की भावना इसलिए थी क्योंकि जब ये प्रगतिवाद चला 1943 के पहले था, 1938 के बाद था। 1938 और 43 में जानते हो देश आजाद नहीं हुआ था, तो क्रांति की भावना तो सभी कवियों में थी ही। तो दो विशेषताएं आपको, क्रांति की भावना, सामाजिक यथार्थवाद, ये प्रगतिवादी की विशेषताएं लिखिएगा। रीतिकाल आता है, चिंतामणि आते हैं, मतिराम आते हैं, केशवदास आते हैं, ये सब ये आप रीतिकाल के हैं, तो बिहारी भूषण लिख दीजिए, ठीक है। तीसरा सप्तक काव्य संग्रह का प्रकाशन किस वर्ष हुआ? तो सबसे पहले आप देखिए तार सप्तक 1943, इसके आठ वर्ष बाद उन्नीस सौ इक्यावन में दूसरा सप्तक, इसके आठ वर्ष बाद उन्नीस सौ उनसठ में तीसरा सप्तक प्रकाशित हुआ। यहां पर पूछा जा रहा तीसरा सप्तक, तो इसका राइट आंसर होगा उन्नीस सौ उनसठ, नाइनटीन हंड्रेड फिफ्टी नाइन ईस्वी में आपका यह प्रकाशित हुआ था। फिर आपको एक गद्यांश मिलेगा, उसके नीचे तीन प्रश्न मिलेंगे, तीनों के उत्तर देंगे आप तो छह अंक आपके हो जाएंगे। आइए, हिंदी प्रगतिशील साहित्य का निर्माण हो रहा है, उसके निर्माता ये समझ रहे हैं कि उनके साहित्य में भविष्य का गौरव निहित है, पर पर क्या है?
पर क्या है, पर कुछ समय के बाद उनका ये साहित्य भी अतीत का स्मारक हो जाएगा और जो आज तरुण हैं वही वृद्ध होकर अतीत के गौरव का स्वप्न देखेंगे। उनके स्थान में तरुणों का दूसरा दल आ जाएगा जो भविष्य का स्वप्न देखेगा। दोनों के ही स्वप्न सुखद होते हैं क्योंकि दूर के ढोल सुहावने होते हैं। क्या लिखूं पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी का है, लेकिन आपके पाठ्यक्रम में 2021 में नहीं है, लेकिन आगे के बच्चों में होगा, इसलिए मैं इसके भी उत्तर दूंगा। उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए तो प्रस्तुत गद्यांश पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी द्वारा रचित निबंध क्या लिखूं से अवतरित है। रेखांकित अंश की व्याख्या देखिए। हिंदी में प्रगतिशील साहित्य का निर्माण हो रहा है, उसके निर्माता ये समझ रहे हैं कि उनके साहित्य में भविष्य का गौरव निहित है। पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी कहते हैं कि हिंदी में प्रगतिशील साहित्य का निर्माण चरम सीमा पर है, बराबर हो रहा है, परंतु उसके निर्माणकर्ता ये उनको ये प्रतीत हो रहा है, उनको ये अनुभव हो रहा है कि इस साहित्य में हम भविष्य का गौरव निहित किए हैं, परंतु ऐसा कुछ नहीं है। कुछ समय पर के बाद जो जो भविष्य होता है वो क्या हो जाता है, वर्तमान हो जाता है, और वर्तमान भी कुछ समय बाद क्या होता है, भूतकाल में व्यतीत हो जाता है। चलिए, दूर के ढोल सुहावने का अर्थ क्या है? दूर की वस्तु प्रशंसनीय होती है। दूर के ढोल सुहावने मतलब यही है कि दूर की वस्तु बहुत अच्छी लगती है, यानी घर का जोगी जोगना आन गांव का सिद्ध। घर का व्यक्ति क्या होता है, बहुत ही उसकी महत्ता नहीं होती, दूर की वस्तु की महत्ता अधिक होती है। ईर्ष्या का यही अनोखा वरदान है कि जिस मनुष्य के हृदय में ईर्ष्या घर बना लेती है वो उन चीजों से आनंद नहीं उठाता जो उसके पास मौजूद हैं, बल्कि उन वस्तुओं से दुख उठाता है जो दूसरों के पास हैं। वो अपनी तुलना दूसरों के साथ करता है और इस तुलना में अपने पक्ष के सभी अभाव उसके हृदय पर दंश मारते रहते हैं। दंश के इस दाह को भोगना कोई अच्छी बात नहीं है, मगर ईर्ष्यालु मनुष्य करे भी तो क्या, आदत से लाचार होकर उसे ये वेदना भोगनी पड़ती है। देखिए, ये भी आपके पाठ्यक्रम में नहीं है, क्षमा चाहते हैं, आज के पेपर में जो है वो आपके पाठ्यक्रम में नहीं है, तीस परसेंट में कट गया है, लेकिन कोई बात नहीं है, 2021 में नहीं है तो 22 में जरूर होगा, इसलिए इसको भी मैं समझा देता हूं। आप छोड़कर क्लास में जाइए, आगे बहुत काम का आपके चीजें हैं, है ना। ईर्ष्या का यही अनोखा वरदान है। ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से, रामधारी सिंह दिनकर इसके लेखक हैं, तो आप गद्यांश लिख लीजिएगा। रेखांकित अंश की व्याख्या करनी, ईर्ष्यालु मनुष्य करे भी तो क्या करे, आदत से लाचार होकर वेदना भोगनी। <clears throat> तो अब दिनकर जी कहते हैं कि जो ईर्ष्या, जिसकी प्रकृति में ईर्ष्या भरी होती है, वह व्यक्ति आदत से मजबूर होता है, उसको अपने पास की मौजूद वस्तुओं में सुख नहीं दिखाई देता है, बल्कि दूसरों के पास की सुख सुविधाएं उसको बहुत दुख देती हैं, क्योंकि वो आदत से लाचार। लेखक ने ईर्ष्या का को क्या अनोखा वरदान क्यों कहा है? क्योंकि ईर्ष्या जिसके हृदय में घर बना लेती है वो उससे आनंद नहीं उठाता जिससे उसके पास मौजूद हैं, बल्कि उनसे दुख उठाता जो दूसरों के पास हैं। बस समझ गए आप? चलिए, अब देखिए पद्यांश नाम में आएगा, यानी कि यह आपके सिलेबस में है 2021 में। सब तीर्थों का एक तीर्थ यह हृदय पवित्र बना लें हम, आओ यहाँ अजात शत्रु बन सबको मित्र बना लें हम। रेखाएं प्रस्तुत हैं अपने मन के चित्र बना लें हम, सौ सौ आदर्शों को लेकर एक चरित्र बना लें हम। इसकी हम व्याख्या अपने पाठ्यक्रम अपने प्लेलिस्ट में दे चुके हैं, आप वहां पर जाकर के इसकी व्याख्या जरूर देखें। हमने आपको बताया, मोर पखा सिर ऊपर राखी हो गुंज की माल गरे पहिरोंगी, ओढ़ी पीतंबर ले लुक लकुटी बन गोधन ग्वारन संग फिरोंगी, बाब तो वो ही मेरो रस खानी सो तेरे कहे सब स्वांग करोंगी, और या मुरली मर की अधरान धरी अधरान धरो। ये देखा रसखान के सवैये हैं, और ऊपर वाला जो है ये क्या है, ये भारत माता का मंदिर मैथिली शरण गुप्त की है। तो आप इनकी सबकी व्याख्या देखनी है, जाइए प्लेलिस्ट में, वहां पर ये पाठ पड़ा हुआ है, आप उसे अवश्य देखिए। आप कक्षा 10 के विद्यार्थी हैं, अगर आपका सिलेबस पूरा नहीं हुआ है तो पूरी संस्कृत हिंदी सब कुछ आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, रेगुलर क्लासेस से सब कुछ मिलेगा, आपको कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी पाठ में आपको दिक्कत नहीं होने वाली है। यहाँ तक कि गद्य के प्रश्नोत्तर भी हमने करवा दिए हैं। अब आपको जीवन परिचय देना, जीवन परिचय भी हम सारे के सारे डाल चुके हैं। आचार्य शुक्ल का, जयप्रकाश भारती, भगवत शरण उपाध्याय जो भी है वो हम डाल चुके हैं आपके सिलेबस में। 70% में जो आपको पढ़ना वही प्लेलिस्ट बनी हुई है, मैं फिजूल की बातें नहीं करता हूं, जो 70% में आपका आना है वही प्लेलिस्ट बनी हुई है। और जो 2021 के लिए हम बात कर रहे हैं, जो covid-19 से 30% कम हुआ है, 2022 की बात नहीं कर रहे हैं या किसी भी अन्य साल की। चलिए, एक कवि का जीवन परिचय दीजिए और उसकी रचना, तो तुलसीदास का, सुभद्रा कुमारी चौहान, श्याम नारायण पांडे, हल्दी घाटी, सब कुछ पड़ा हुआ है, है ना। अब देखिए, ये देखिए प्रबुद्धो ग्रामीणा का आ गया, इसका थोड़ा अर्थ हम बता देते हैं। नागरिका बहुकालम यावत अचिंतयत परम प्रहेलिकायाः उत्तरम दातुम समर्थः न अभवत। नागरिक बहुत, अगर आपको एक एक मीनिंग समझ के बहुत कायदे से अर्थ समझना है तो आप प्लेलिस्ट में देखिए, फिलहाल मैं बहुत जल्द में आपको बता देता हूं, बहुत कम टाइम है। नागरिक बहुत कालम, बहुकालम माने बहुत समय, यावत माने तक, अचिंतयत माने सोचता रहा, परम परंतु पहेली का उत्तरम दातुम समर्था न भवति, परंतु पहेली का उत्तर देने में समर्थ नहीं हुआ। अतः ग्रामीणान ग्रामीणाम अवदत, और ग्रामीण से बोला, अहम अस्या पहेली का उत्तरम न जानामि, मैं इस पहेली का उत्तर नहीं जानता हूँ। इदम श्रुत्वा ग्रामीणा कहते, ये सुनकर ग्रामीण बोला, यदि भवान उत्तरम न जानाते, अगर आप भाव आप उत्तर नहीं जानते हैं, तर्हि ददातु दस रुपये तो आप दस रुपये दे दीजिए। अतः म्लान मुखेन नागरिकेण समयानुसारम दस रुपये दत्तानि, अतः इसलिए मलिन मुख वाले नागरिक ने मुरझाए हुए चेहरे वाले नागरिक ने उनको शर्त के अनुसार दस रुपए दिए। अथवा सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चिद् दुख भाग भवेत्। भारतीय संस्कृति से लिया गया है सर्वे भवन्तु सुखिनः, सभी सुखी हों, सभी निरोगी हों और सभी कल्याण को देखें और किसी को भी दुख प्राप्त न हो। अपनी पाठ्यपुस्तक से कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखिए, लेकिन वो श्लोक इस पाठ्यक्रम में, इस पाठ्यपुस्तक सॉरी इस, इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। दो प्रश्नों के उत्तर देने होंगे आपको एक एक नीर क्षीर विषय हंस से का विशेषता, नीर विषय मतलब हंस की विशेषता है कि नीर क्षीर मतलब पानी और दूध को अलग कर देता है, है ना। तो बीरा केन पूजते, बीरा वीरेण पूजते, ग्रामीणान कहा उपासति, ग्रामीणान नागरिका उपासति, विद्या केन वर्धते, विद्या अभ्यासेन वर्धते। आगे देखिए करुण अथवा हास्य रस का, मैंने वो नीर क्षीर वाला इसलिए नहीं बताया, बहुत लंबा है, चलिए हटाइए, आपके पाठ्यक्रम में इस बार नहीं है, अगली बार है। करुण अथवा हास्य रस की परिभाषा बताइए, बता चुके हैं। उपमा रूपक अलंकार, सोरठा रोला, करुण हास्य, इतने ही आने हैं यार, यही याद कर लो, यही याद कर लो, यही आने हैं और कुछ नहीं आएगा। जब सिलेबस में है नहीं तो आएगा क्या यार। एक दो, ये दो दो याद कर लो, कुछ नहीं है। अब एक एक के मेल से आपको क्या बनाना है, उपसर्गों से आपको तीन शब्द निर्मित करने हैं, तीन के मेल से। तो आ से ले लो अमोल, है ना, अमोल। अधि से अधिकार, अनु से अनुकरण, सह से सहायक, ठीक, सहानुभूति, अभि से अभ्युदय, सु से स्वागतम। और फिर इसमें देखिए दो प्रत्यय बनाने हैं, आई से लिखाई पढ़ाई, त्वा से महत्व अपनत्व कटुत्व, पन से अपनापन परायापन कड़वापन, हट से झंझनाहट घबराहट, वट से लिखावट, ता से सुंदरता। अब आगे देखिए, निम्नलिखित दो के समास विग्रह करने हैं और समास का नाम भी लिखना है। चरण कमल, चरण जैसा कमल कर्मधारय समास। नवरत्न, नवरत्नों का समूह द्विगु समास। चक्रपाणि, चक जिसके हाथ में चक्र है ऐसा कौन, बहुव्रीहि समास। उत्थान और पतन, ये क्या है, द्वंद्व समास। पंचानन, पांच हैं मुंह जिसके, यानी बहुव्रीहि समास हो जाएगा। सप्तर्षि, सात ऋषियों का समूह, द्विगु समास हो जाएगा। आगे देखिए, आगे है निम्न में से किन्हीं दो शब्दों के तत्सम रूप लिखिए। दो शब्दों के तत्सम रूप लिखना है। तो देखिए, आज का आद्य, आज का क्या हो जाएगा, आद्य। अमावस का अमावस्या, अमावस्या। चौराहा का चतुष्पथ, ठीक है, चतुष्पथ होगा। चतुष्पथ कैसे लिखेंगे, चतुष्पथ ऐसे लिखेंगे। चना का चणक हो जाएगा, चणक, चना का क्या हो जाएगा, चणक। कुआं का कूप हो जाएगा। वर्तिका हो जाएगा, क्या हो जाएगा, वर्तिका, बत्ती का वर्तिका।
दो शब्दों के पर्यायवाची दो दो लिखने हैं। उन्नति, उन्नति का प्रगति होगा, विकास होगा, उत्थान होगा। गृह का हो जाएगा घर, भवन, आलय, निकेतन। बादल का क्या हो जाएगा? बादल का देखिए वारिद, मेघ, वारिद, मेघ, नीरद। मछली का मत्स्य, मीन, मछली का क्या होगा? मत्स्य, मीन। हाथी का क्या हो जाए? गज, करी, हस्ती। ठीक, इसका संधि करना और इसका नाम भी लिखना है। तो एकैक वृद्धि संधि, एकाएक ऐसे लिखेंगे, एकाएका वृद्धि संधि। अद्यैव, अद्यैव कैसे लिखेंगे? अद्यैव वृद्धि संधि। प्रत्युत्तरम यण संधि, प्रत्युत्तर ऐसे लिखेंगे, आधा ता यू तर, प्रत्युत्तर। ठीक है, एक बार फिर से बता देते हैं प्रत्युत्तर कैसे लिखेंगे, प्रत्युत्तर ऐसे लिखेंगे। ठीक है, यण संधि होगी। अभ्युत्तर, अभ्युत्तर में भी ये अभ्युत्तर लिखेंगे ऐसे, इसमें भी यण संधि होगी। अभ्युदय, ये भी अभ्युदय, इसमें भी यण संधि होगी। देखिए आप चतुर्थी विभक्ति के बहुवचन में रूप लिखना है, चतुर्थी विभक्ति का बहुवचन में रूप लिखना है। तो ये कह रहा है तो मधुभ्यः, मधुका मधुभ्या, नदीभ्यः, तेभ्यः और युवा युष्मभ्यम। ठीक है, युष्मभ्यम हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसी एक शब्द की धातु लकार पुरुष वचन लिखिए। तो अपठत, अपठत में देखिए, अपठत में पठ धातु, पठ धातु, फिर क्या है लंग लकार, पठ धातु लंग लकार, मध्यम पुरुष बहुवचन, क्या होगा? मध्यम पुरुष बहुवचन। फिर देखिए हसामह, हसामा में हस धातु क्या हो जाएगा? हस धातु विधिलिंग लकार, हस धातु विधिलिंग लकार, प्रथम पुरुष बहु, हाँ बहुवचन हो जाएगा, प्रथम पुरुष बहुवचन हो जाएगा। ठीक, देखिए अब पश्चिम में दृश्य धातु, पश्चिम में क्या हो जाएगा? दृश्य धातु विधिलिंग लकार, इसमें भी हो जाएगा, एक ही मात्रा लगी तो विधिलिंग लकार मान लो, और प्रथम पुरुष एक वचन इसमें भी हो जाएगा। आखिरी बचा है और इसे कि पचंतु, तो पठ पठताम, पठत पठताम पठंतु लोट लकार, पच धातु लोट लकार प्रथम पुरुष और बहुवचन इसमें हो जाएगा। अब आपको दो वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद करना होगा। चलिए तो दो के हम अनुवाद कर लेते हैं, नीचे चलो हमको दो पता है तो दो बता देते हैं, है ना, ऐसा मतलब होता है। आपको दो पता है तो दो बताइए, जल्दी जल्दी देख लीजिए। विद्या सभी धनों में श्रेष्ठ है, विद्या सर्वधनम प्रधानम अस्ति, प्रधान है या श्रेष्ठ है या श्रेष्ठम अस्ति। ठीक है, विद्या सर्वधनम श्रेष्ठम अस्ति।
जन्मभूमि स्वर्गात अपि गरीयसी, जन्मभूमि स्वर्गात अपि गरीयसी। ठीक है, चलो ठीक है, हो गया आपका पेपर। ठीक है, इसको हम पीडीएफ ये आपको टेलीग्राम पे भेज देंगे। और हाँ, एक बार काम एक और कर दीजिए, मैं, मैं मेरा कहना आप सभी लोग मानिए, एक गुरु होने के नाते मैं आपको एक आदेश दे रहा हूं। वो आदेश ये है कि आप एक बार शेयर कीजिए, सभी ग्रुप्स पे शेयर कीजिए, सभी आपके अपने मित्रों पर शेयर कीजिए, अपने हाई स्कूल के मित्रों पर बिल्कुल शेयर कर दीजिए, ग्रुप्स पे शेयर कर दीजिए, फेसबुक व्हाट्सएप जहां जहां आपको इच्छा हो वहां वहां शेयर कर दीजिए। अगर आप नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। सब्सक्राइब इसलिए कीजिए क्योंकि यहाँ लाइव क्लासेस का सिलसिला तक कभी नहीं थमता। और भैया आपकी प्लेलिस्ट पूरी फुल पड़ी है आपके फुल कोर्स से, तो आप उसको देख लीजिए। और कक्षा दस की संस्कृत भी हम पढ़ाएँ, सब पढ़ाएँ, तो आप उसको देख लीजिए। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं अगले टाइम अगली चीज लेकर के।